हेलो दोस्तों नमस्कार, KP teacher academy में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बाल विकास शिक्षा शास्त्र CDP का 30 क्वेश्चन का सेशन करेंगे जो कि CTET exam में काफ़ी आपकी हेल्प करेगा। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बालक का विकास परिणाम है। ए है वंशानुक्रम का, बी है वातावरण का, सी है वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतःक्रिया का, सी है आर्थिक कारकों का। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक का विकास किसका परिणाम है। इस पर क्वेश्चन समझेंगे तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए, वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतःक्रिया का बालक का विकास का परिणाम है। तो आंसर is correct हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामाजिक अधिगम आरंभ होता है। ए है अलगाव से, बी है भीड़ से, सी है संपर्क से, डी है दृश्य श्रव्य सामग्री से। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सामाजिक अधिगम आरंभ कहां से होता है। इस पर क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे कि सामाजिक अधिगम जो प्रारंभ होता है वो एक दूसरे से संपर्क से होता है और समाज में रहने से होता है। तो आंसर is correct होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी, संपर्क से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालक के शारीरिक एवं क्रियात्मक विकास की दिशा होती है। ए सिर से पैर तथा शरीर के बाहर से मध्य की ओर, बी है सिर से पैर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर, सी है पैर से सिर तथा शरीर के बाहर से मध्य की ओर, डी है पैर से सिर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर। तो क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया है, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन पूछा कि बालक के विकास जो होता है या बालक के शारीरिक क्रियात्मक विकास की दिशा किसकी ओर होती है। तो जैसे कि हम बात करते हैं बालक का जो विकास होता है वो सिर से पैर की ओर तथा शरीर के मध्य से बाहर की ओर होता है। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा, इसका अकॉर्डिंग हमारा थर्ड आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, परीक्षा के स्थान पर सतत और व्यापक मूल्यांकन गुणवत्ता मूलक शिक्षा के लिए अधिक उपयुक्त क्योंकि इसमें फर्स्ट ऑप्शन है संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, बी है सह संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, सी है मूल्यांकन सतत एवं व्यापक क्षेत्रों का होता है, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि परीक्षा के स्थान पर सतत और व्यापक मूल्यांकन गुणवत्ता मूलक शिक्षा के लिए अधिक उपयुक्त है क्योंकि इसमें कारण क्या है इसका, ये पूछा गया क्योंकि इसमें क्या है। इसमें बात करते हैं संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, सह संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन भी किया जाता है, मूल्यांकन सतत और व्यापक क्षेत्र का भी होता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा उपयुक्त सभी, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है। एक सामाजिक संचरण, बी अनुभव, सी संतुलनीकरण, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा है कि प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है। इस प्रकार के CTET में क्वेश्चन में काफी आते हैं कि नहीं में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जल्दबाजी में स्टूडेंट्स क्या करता है, क्वेश्चन पढ़ते हैं और पॉजिटिव में आंसर लगा देते हैं। तो इसलिए बी केयरफुली पहले क्वेश्चन को पढ़ें, उसके अकॉर्डिंग आंसर दें कि क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। तो नहीं में तत्व पूछा गया है कि बौद्धिक विकास का जो तत्व यहाँ पे तीन होंगे और एक नहीं होगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं सामाजिक संचरण बौद्धिक प्याजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है? सेम क्वेश्चन ऊपर वाले की तरह पूछा गया नहीं में। ए विकास अंतःक्रिया का फल है, बी है विकास एक व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी है, सी है विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया है, डी है विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। यह भी नहीं में क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ तीन पॉजिटिव में होंगे और एक नेगेटिव में होगा, वही क्वेश्चन में आपका आंसर होगा। तो जैसे कि हम बात करते हैं कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो नहीं वाले हम कथन की बात करते हैं तो यहां पर आता है विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, यही हमारा कथन नहीं होगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी, विकास हमेशा सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, तो करेक्ट आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फ्रायड, प्याजे एवं अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संदर्भ में व्याख्या की है, परंतु प्याजे ने यह कहा है कि विकास की अवस्थाएं वातावरण ने निर्धारित होती हैं। बी यह कहा है कि शैशवावस्था के अनुभव ही अधिक प्रभावित करते हैं, बाकी अवस्थाओं के सीमित प्रभाव होते हैं। सी है विभिन्न अवस्थाओं को समझने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में कहा है। डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन में क्या है कि प्याजे, माफ कीजिए, फ्राइड, प्याजे अन्य मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व विकास की विभिन्न अवस्थाओं के संदर्भ में व्याख्या की है, परंतु प्याजे ने अपने तरीके से बताई है उन्होंने। जैसे कि प्याजे जी ने क्या कहा है उसके बारे में क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि आप बात करती हैं, प्याजे जी ने जो कहा है, उन्होंने कहा है कि विभिन्न अवस्थाओं को समझने के लिए संज्ञानात्मक बदलाव के बारे में कहा गया है प्याजे के माध्यम से। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। ऑप्शन देखेंगे, अभिभावक एवं अध्यापक का, बी है सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों का, सी है वंशक्रम एवं वातावरण का, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन बोला जा रहा है कि मानव विकास किन दो योगदानों का परिणाम है। तो जिसकी अभी बात करते हैं, वंशानुक्रम और वातावरण का मानव विकास दो परिणामों का योगदान है। तो यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन को लाइक करते हैं हाथ हाथ में, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे सीडीपी में। क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम निरोगता का लक्षण है। ए भागने की प्रवृत्ति होना, बी है अशांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, सी है अवधान संबंधी बाधा विकार, डी है अभिप्रेरणा का अभाव। तो क्वेश्चन में कहा गया कि अधिगम निरोगता का लक्षण क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं यहाँ पे अवधान संबंधी बाधा विकार अधिगम निरोगता का लक्षण है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुरे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रच दिया, वह क्या है? फर्स्ट ए है स्याही धब्बा परीक्षण, बी है वाक्य पूर्ति परीक्षण, सी है विषय आत्मबोधन परीक्षण, डी है मूल्यांकन मापनी। तो क्वेश्चन में कहा गया कि मुरे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रच दिया है, वह क्या है? इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि आप बात करती हैं, मुरे ने एक परीक्षण की रचना की है, वह है विषय आत्मबोधन परीक्षण किया है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व का प्रक्षेपी परीक्षण नहीं है? ए है रोसी स्याही धब्बा परीक्षण, बी है TAT, सी है शब्द सहचार परीक्षण, डी है 16 PF परीक्षण या 16 परीक्षण, माफ कीजिए 16 PF परीक्षण भी कह सकते हैं इसे। तो जैसे कि यहाँ पे पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व का परिक्षेपी परीक्षण नहीं है, तो परिक्षेपी परीक्षण का नहीं होगा, वही हमारा आंसर होगा। तो नहीं में क्वेश्चन पूछा गया है, इस प्रकार के क्वेश्चन को आप जरूर ध्यान दें। तो नहीं वाला है हमारे 16 PF परीक्षण, तो आंसर करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मनोविज्ञान ने सर्वप्रथम अपनी आत्मा का परित्याग किया, फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का। अभी वह एक प्रकार के व्यवहार को सजोए है कथन था। फर्स्ट ऑप्शन है ए है टिचनर का, बी है बुंट का, सी है वुडवर्थ का, डी है मैकडूल का। तो यह कथन दिया गया है, कथन के बारे में पूछा है कि यह कथन किसने दिया, तो यह कथन दिया है वुडवर्थ जी ने। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मनोलैंगिक विकास में सुप्त अवस्था का वर्ष अंतराल संबंधित है। ए है 2 से 5 वर्षों का, बी है 6 से यौवन तक, सी है 18 से 20 वर्षों का, डी है 20 से 22 वर्षों का। तो क्वेश्चन में पूछा है कि मनोलैंगिक विकास में सुप्त अवस्था का वर्ष अंतराल संबंधित किससे है। इस प्रकार के क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं 6 से यौवन तक सुप्त अवस्था का वर्ष अंतराल संबंधित है, तो आंसर इसका करेक्ट है इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उच्च प्राथमिक स्तर पर ए शैक्षिक एवं करियर निर्देशन की आवश्यकता है, बी है शैक्षिक करियर एवं व्यक्तिगत निर्देशन की आवश्यकता है, सी है केवल करियर निर्देशन की आवश्यकता है, डी है केवल शैक्षिक निर्देशन की आवश्यकता है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन को एक बार और देखेंगे। उच्च प्राथमिक स्तर पर यह क्वेश्चन पूछा रहा है कि क्या है, बाकी ऑप्शन दे दिए गए नीचे। तो जैसे कि हम यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन में बी, माफ कीजिए सी और डी में केवल वर्ड दिए, केवल, केवल, मात्र, ही, ही, नहीं, इस प्रकार के अगर आपके वर्ड आते हैं किसी भी ऑप्शन में तो 99% पे आपके वो आंसर नहीं होंगे। तो दो में से आप कोई भी ऑप्शन छांट सकते हैं। तो आपका दो बचे हैं ए और बी।
तो इसमें से आपका कोई ना कोई बढ़िया सा आंसर होगा। तो इसी में से आंसर फिर दोबारा पढ़िए क्वेश्चन को, फिर ऑप्शन पढ़िए। आपको दो ही ऑप्शन पढ़ने हैं और दो ही ऑप्शन में देखना है कि कौन सा सबसे अच्छा है, तो वही आपका आंसर होगा। तो क्वेश्चन पूछा रहा कि उच्च प्राथमिक स्तर पर शैक्षिक एवं करियर निर्देशन की आवश्यकता है। तो ऐसे पढ़ के देखिए, फिर देखिए कि शैक्षिक करियर और व्यक्तिगत निर्देशन की आवश्यकता है। जब यहाँ पे बात की जा रही है उच्च प्राथमिक की, उच्च प्राथमिक की बात की जा रही है तो जाहिर सी बात है कि 1 से लेकर 6 क्लास तक प्राथमिक होता, माफ कीजिए 5 क्लास तक प्राथमिक होता है, 6 क्लास से 8 क्लास तक उच्च प्राथमिक होता है। तो उच्च प्राथमिक की बात की जा रही है तो उच्च प्राथमिक पर शैक्षिक करियर और व्यक्तिगत निर्देशन की आवश्यकता होती है। तो आंसर करेक्ट है इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। तो आंसर हमारा बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विज्ञान में मोनिका की संप्राप्ति अच्छी है किंतु गणित में खराब है, इसका प्रमुख संभाव्य कारण हो सकता है। ए है बालिकाएं प्राय गणित में कमजोर होती हैं, बी है मोनिका के माता पिता अशिक्षित है, सी है गणित शिक्षण प्रभावी नहीं है, डी है गणित कठिन विषय है। तो क्वेश्चन में कहा कि विज्ञान में मोनिका है संप्राप्ति अच्छी है, मतलब पढ़ने में अच्छी है, लेकिन या किंतु गणित में खराब है, इसका प्रमुख कारण क्या है? इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात कर सकते हैं, जब मोनिका विज्ञान में अच्छी है और गणित में खराब है तो इसका कारण है कि गणित शिक्षण प्रभावी नहीं है, गणित शिक्षण उसके रुचि के अकॉर्डिंग नहीं हो पा रहा है, इसलिए वो अच्छी तरह से उसमें नहीं कर पा रही है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर is correct होगा हमारे यहाँ पे सी, गणित शिक्षण प्रभावी नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जिन प्याजे के अनुसार अनुकूलन द्वारा होता है। ए आत्मसातकरण, बी है व्यवस्थापन, सी है अनुभव, डी है आत्मसातकरण तथा व्यवस्थापन। तो क्वेश्चन पूछा है कि जिन प्याजे के अनुसार अनुकूलन द्वारा होता है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं, जिन प्याजे द्वारा अनुकूलन आत्मसातकरण और व्यवस्थापन द्वारा होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। समावेशी शिक्षा उस विद्यालय शिक्षा व्यवस्था की ओर संकेत करती है जो ए केवल बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देती है, बी है सभी नियोग्य बच्चों को शामिल करती है, सी है उनकी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक या अन्य विभिन्न योग्यताओं स्थितियों को ध्यान में रखे बगैर सभी बच्चों को शामिल करती है, डी है विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विशिष्ट विद्यालयों के मध्यस्थ से शिक्षा देने को प्रोत्साहित करती है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समावेशी शिक्षा उस विद्यालय शिक्षा व्यवस्था की ओर संकेत करती है जो, तो समावेशी शिक्षा के बारे में पूछा जा रहा है, तो किस प्रकार की समावेशी शिक्षा होनी चाहिए या होती है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं उनकी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक या अन्य विभिन्न योग्यताएं स्थितियों को ध्यान में रखे बगैर सभी बच्चों को शामिल करती हैं। समावेशी शिक्षा और उस विद्यालय शिक्षा व्यवस्था की ओर संकेत करती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चिंतन अनिवार्य रूप से है एक, ए है क्रियात्मकता गतिविधि, बी है भावनात्मक व्यवहार, सी है संज्ञानात्मक गतिविधि, डी है मनोगतिक प्रक्रिया। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि चिंतन अनिवार्य रूप से है एक, इस पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं चिंतन अनिवार्य रूप से मनोगतिक प्रक्रिया है, तो आंसर करेक्ट रहेगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मकता के बारे में क्या गलत है? ए है सृजनात्मकता तथा बुद्धि सदैव साथ साथ चलते हैं, बी है सृजनात्मकता में लचीलापन होता है, सी है सृजनात्मकता सार्वभौमिक प्रत्यय है, डी है सृजनात्मकता में अहम का समावेश होता है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया कि सृजनात्मकता के बारे में क्या गलत है, गलत क्वेश्चन पूछा गया कि नहीं क्वेश्चन पूछा गया इसी प्रकार से। तो यहाँ पे नेगेटिविटी छांटनी है हमें यहाँ पर, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सृजनात्मकता सार्वभौमिक प्रत्यय है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष में शिक्षक व विद्यार्थियों के मध्य संप्रेषण होना चाहिए। ए है पाठ्य पुस्तक केंद्रित, बी है विद्यार्थी केंद्रित, सी है शिक्षक केंद्रित, डी है उद्देश्य केंद्रित। तो क्वेश्चन में क्या आ रहा है कि कक्षा कक्ष में शिक्षक व विद्यार्थी के मध्य संप्रेषण किस प्रकार का होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि अभी बात करते हैं कक्षा कक्ष में शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य संप्रेषण जो होना चाहिए वह है उद्देश्य केंद्रित होना चाहिए। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 ने 6 वर्ष से 14 वर्ष आयु के विद्यालय कभी न गए अथवा विद्यालयी शिक्षा अधूरी छोड़ने वाले बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने हेतु ए विशेष पाठ्यक्रम लागू करने पर जोर दिया है, बी विशेष प्रशिक्षण लागू करने पर जोर दिया है, सी अलग से विद्यालय खोलने की बात कही है, डी अलग से शिक्षक नियुक्त करने की बात कही है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन में कहा है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 ने 6 वर्ष से 14 वर्ष के आयु के विद्यालय कभी न गए अथवा विद्यालय शिक्षा को अधूरी छोड़ने वाले बच्चों के या बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने के हेतु कौन सा कार्य किया है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझते चलेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं राइट टू एजुकेशन की, जब आप यहाँ पे बात हो रही है तो जैसे कि यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा विशेष प्रशिक्षण लागू करने पर जोर दिया है, तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षक को क्रियात्मक शोध का ज्ञान होना चाहिए क्योंकि वे इसके माध्यम से बच्चों की समस्या की पहचान कर सुधार करने का कौशल विकसित कर पाएंगे, बी अपना स्वयं का विकास कर पाएंगे, सी बच्चों को प्रभावी ढंग से पढ़ा पाएंगे, डी शोधकरण का कौशल विकसित कर पाएंगे। तो क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर शिक्षक को क्रियात्मक शोध का ज्ञान होना चाहिए क्योंकि वे, तो जैसे कि आप बात करते हैं इसके माध्यम से बच्चों की समस्या की पहचान कर सुधार करने का कौशल विकसित कर पाएंगे। तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निष्पत्ति उपलब्धि आईक्यू का सूत्र होता है। तो क्वेश्चन में आईक्यू का सूत्र पूछा हुआ है, फॉर्मूला पूछा गया है। ए है AQ is equal to MA upon CA into 100, B है AQ is equal to CA upon EA into 100, C है AQ is equal to CA upon EA into 100, D है AQ is equal to A EA upon MA into 100। तो IQ का फॉर्मूला पूछा गया है, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो जैसे कि हम IQ के फॉर्मूला की बात करते हैं, AQ is equal to EA upon MA तो इंटू 100, तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों के भाषाई विकास के लिए जरूरी है कि ए उनको अधिक से अधिक अपने विचार व्यक्त करने के अवसर देने चाहिए, बी भाषाई कौशलों के विकास हेतु गतिविधियों आयोजित की जानी चाहिए, सी है लिखना, पढ़ना, बोलना और सुनने का अभ्यास करना चाहिए, डी है उपयुक्त सभी। तो जैसे क्वेश्चन पूछा रहा है कि बच्चों के भाषाई विकास के लिए जरूरी है कि, तो भाषाई विकास के लिए क्या जरूरी है क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम जब बात करते हैं कि उनको अधिक से अधिक अपने विचार व्यक्त करने के अवसर देने चाहिए, भाषाई कौशलों के विकास हेतु गतिविधियां आयोजित की जानी चाहिए, लिखना, पढ़ना, बोलना और सुनने का अभ्यास कराना चाहिए। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारा यहाँ पे डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण कार्य के अंतर्गत निम्नलिखित में से आश्रित चर है। ए है अध्यापक, बी है पाठ्यक्रम, सी है छात्र, डी है मूल्यांकन। तो क्वेश्चन पूछा रहा कि शिक्षण कार्य के अंतर्गत निम्नलिखित में से आश्रित चर क्या है, इस पर से क्वेश्चन समझेंगे। तो आश्रित चर के बारे में पूछा जा रहा है। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे आश्रित चर होगा वो हमारा कौन सा होगा, सी, छात्र। आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण का प्रमुख कार्य है। ए है निदान करना, बी है उपचार करना, सी है मूल्यांकन करना, डी है ए बी तथा सी तीनों ही। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि शिक्षण का प्रमुख कार्य क्या है। काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो जैसे कि हम बात करते हैं कि शिक्षण का प्रमुख कार्य निदान करना, उपचार करना, मूल्यांकन करना, तीनों ही होता है। तो आंसर हमारा यह होगा यहाँ पर ए बी तथा सी तीनों ही। तो आंसर का करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षण अधिगम का स्तर होता है। ए है स्मृति स्तर, बी है अवबोध स्तर, सी है विमर्शी चिंतन स्तर, डी है ए बी व सी तीनों ही। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है ये भी, शिक्षण अधिगम का स्तर होता है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि अभी बात करते हैं स्मृति स्तर, अवबोध स्तर, विमर्शी चिंतन स्तर, तो आंसर यह करेक्ट हो जाएगा डी, ए, बी व सी तीनों ही। तो डी आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा शिक्षण कार्य करते समय विद्यार्थियों को अधिगम हेतु प्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से किस तथ्य पर बल देना चाहिए? काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। ए है यहाँ पे विद्यार्थियों के व्यक्तित्व गुणों के विषय में जानकारी रखना, बी है विद्यार्थियों के सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के संबंध में जानकारी प्राप्त करना, सी है विद्यार्थियों की अधिगम शैलियों की जानकारी रखना, डी है ए बी व सी तीनों ही पर। तो ये ऑप्शन दिया गया है। काफी अच्छा क्वेश्चन दिया गया, पूछा गया क्वेश्चन पूछा गया कि कक्षा शिक्षण कार्य करते समय विद्यार्थियों को अधिगम हेतु प्रेरित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से तथ्य पर या कौन सी क्रियाविधि पर बल देना चाहिए। इस पर क्वेश्चन समझेंगे। जिसके हम यहाँ पे बात करते हैं विद्यार्थियों के व्यक्तिगत गुणों के विकास में, माफ कीजिए विषय में जानकारी रखना, विद्यार्थियों के सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से संबंध जानकारी प्राप्त करना, विद्यार्थियों की अधिगम शैली की जानकारी प्राप्त करना। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए ए बी व सी तीनों ही। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्पेयरमैन द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत है। ए है मानसिक शक्ति सिद्धांत, बी है एक कारकीय सिद्धांत, सी है बहुकारकीय सिद्धांत, डी है द्विकारक सिद्धांत। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि स्पेयरमैन द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत क्या है। तो जैसे कि आप बात करती है स्पेयरमैन द्वारा प्रस्तुत सिद्धांत है जो कि द्विकारक सिद्धांत होगा। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम एक प्रक्रिया है जिसमें प्राणी ए अपने प्रेरकों की संतुष्टि करता है, बी ए अपने व्यवहार के वातावरण के साथ समायोजित करता है, सी ए लक्ष्य प्राप्ति हेतु बाधाओं को पार करने का प्रयत्न करता है, डी ए उपयुक्त सभी क्रियाएं करता है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है। अधिगम एक प्रक्रिया है जिसमें प्राणी बात करेंगे तो अपने प्रेरकों की संतुष्टि करता है, व्यवहारों के वातावरण के साथ समायोजित करता है, लक्ष्य प्राप्ति हेतु बाधा को पार करने का प्रयत्न करता है। तो सारी चीजें होती हैं। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त तो सभी प्रक्रियाएं या क्रियाएं करता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा डी। दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं ऐसे जबरदस्त सेशन के साथ में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।